दोस्तों गर आप भी रोहितिश शर्मा को महान बल्लेबाज और कप्तान मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा जिसको सुनकर आपके भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे तो आखिरकार पुरधान मंतरी रिशी सुनक ने बारत बनाम इंगलेंड मैच को लेकर भविश्यवानी करते हुए क्या कहा ये तो आपको बताएंगे ही तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर द ये टीम ने जीत हासिल किया ऐसे मैं भारती टीम को अगला मैच इंगलेंड के खिलाफ लखनों के अटल बिहारी वाजपई इकाना स्टेडियम पर 29 अक्टूबर को खेलना है जिसके लिए दोनों टीम पूरी तरीके से तयार हो चुकी है इस दोरान भारत की कमान रोहित शर समझा लेंगे तो वहीं इंगलेंड की कमान जॉस बटलर के हाथ में रहने वाली है लेकिन इसी बीच भारत और इंगलेंड के बीच होने वाले वर्ल्ड कप के सबसे बड़े मैच से पहले इंगलेंड के प्रधान मंतरी रिशी सुनक ने बयान जारी कर दिया है जिसमें इं भारत इस वर्ल्ड कप में जबरदस्त फार्म में दिखाई दे रहा है और लगातार जीत पर जीत दर्च कर रहा है तो दूसरी तरफ इंगलेंड की टीम इस समय अपनी खराब स्थिती से गुजर रही है और आने वाले मैच में बहतर प्रदरशन करने का प्रयास करने वाली है ऐसे में भारत और इंगलेंड के बीच ये मैच वास्तव में रुमान चक होगा इस मैच के लिए दौनों टीमें फेवरिट मानी जा रही है क्योंकि इंगलेंड की टीम वर्ल्ड कप की डिफेंडिंग चैंपियन है तो वहीं भारतिय टीम अपने घर से खेल रही है ऐसे म मुझे लगता है कि भारत बना में इंगलेंड का मैच वास्तव में काफी रुमान चक होगा इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए का है कि इस वर्ल्ड कप में सभी टीम एक दूसरे के उपर भारी है हाला कि भारत ये टीम ने एक भी मैच अपने हाथ से नहीं हाला कि इंगलेंड की टीम के पिछले कुछ मैच खराब रहे हैं लेकिन इस बार इंगलेंड की टीम भारत को हरा कर अपनी पुरानी लेमें लोटने का पूरा प्रयास करेगी इसके लावा उन्होंने अंत में बयान देते हुए कहा है कि इंगलेंड की टीम के पास जबरदस लिए उकाद दिखा देगी तो दोस्तों आपको क्या लगता है इंग्लैंड के खिलाफ भारतिय टीम को जीत मिल सकती है नहीं अपनी राए नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद जरूर झास धन्यवाद दो टी मेंडान के जरूर दूरut को सब्सक्राइब राए और जिकारे राए để बाता इनसे ढले उरूर रहीं दिदाएब दोड़ा से से सब्सक्राइब गर्ड़ा है जरूर. झाल झाल